नीट का मामला सुप्रीम कोर्ट में एक बार फिर हफ्ते भर के लिए टल गया है, यानी अब अगली सुनवाई अगले गुरुवार को होगी, थर्सडे को। और हमारे साथ कुछ नीट के एस्पिरेंट्स हैं जो, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया और उसके बाद वो कह सकते हैं कि इस पूरे मामले में असली पीड़ित यही है और इनसे हम बात करते हैं। एक बार फिर मामला टल गया है, तो क्या प्रतिक्रिया आप लोगों की?
सर सबसे पहले तो ये देखिए, हम यहाँ पर आज सुबह से इस उम्मीद में आए थे कि काश आज फैसला होगा। आज इतनी भीषण गर्मी है, हम सुबह से पसीनों से लथपथ हैं, हमें इतनी गर्मी लग रही है और हमें ये सुन के बहुत बुरा लग रहा है कि अगली सुनवाई 18 तारीख तक टल चुकी है, क्योंकि इतना लंबा गैप है, हमारे ऊपर मेंटल प्रेशर पड़ेगा। हम ना ही ये सोच पा रहे हैं कि हम प्रिपरेशन ठीक से करें या फिर आगे क्या होगा। इस चीज़ के लिए हमारे ऊपर मेंटल प्रेशर बहुत है। और ऐसे ही अगर डेट मिलती गई 18 के बाद और बढ़ी तो हमारा एग्जाम कब होगा, फिर काउंसलिंग कब होगी, हमारा सेशन कब स्टार्ट होगा। अगर ऐसे ही चलता रहा, मान लीजिए दो डेढ़ दो महीने और चल दिया, तो फिर तो अगले अगले जो एग्जाम होंगे उसके फॉर्म की वो नोटिफिकेशन आ जाएंगे उस ईयर के एग्जाम होंगे। तो ये चीज़ें जो हैं इतनी डेट नहीं बढ़नी चाहिए। और सबसे पहले तो ये जो कह रहे हैं एनटीए वाले और गवर्नमेंट वाले कि पेपर सिर्फ बिहार में लोकलाइज्ड है, ये शुरू से ही ये चीज़ कहते आ रहे हैं। इतनी चीज़ों को देखते हुए इनका बयान वही है कि एक ही जगह पेपर लीक हुआ है, या फिर कोई ये कह देता पेपर लीक नहीं, वो तो सुप्रीम कोर्ट के सीजेआई जी ने कहा था कि पेपर लीक हुआ है, इस चीज़ को डिनाई मत करो, तब जाकर इन्होंने माना कि पेपर लीक हुआ है। वरना अब भी ये कोर्ट के सामने इतनी हिम्मत रख रहे हैं कि पेपर लीक नहीं हुआ, जो इतना प्रूव हो चुका। और अब ये साबित करने में लगे हुए हैं ये कि वाइड स्प्रेड। आप मान लीजिए जिस स्टूडेंट के पास व्हाट्सएप से पेपर पहुंचा है, क्या वो सोशल मीडिया नहीं है? क्या उससे वाइड स्प्रेड नहीं होगा? तो ये लोग जो है अपनी गलतियों को बस छुपाए जा रहे हैं और ये कहते हैं अपने ही उसमें एफिडेविट में कि इतनी रैंक जो बढ़ी है वो 25% सिलेबस रिड्यूस करने से बढ़ी है। क्या 25% सिलेबस सिर्फ हम 600 प्लस वालों के लिए बढ़ा है? 500 से 600 के बीच में तो स्टूडेंट नहीं बढ़े, वहाँ भी बढ़ने चाहिए था 25% सिलेबस रिड्यूस। हम सिर्फ 600 प्लस वालों के लिए 25% रिड्यूस्ड हुआ है। तो ये इनका जो बातें बोलते हैं ये कहीं से भी मैच नहीं खाते इस चीज़ में।
नाम क्या आपका?
मेरा नाम विकास है,
विकास है। आपका रैंक क्या रहा था?
मेरी rank forty, forty nine thousand four hundred eighty six है री एग्जाम के बाद, पहले थी forty nine thousand five hundred fifteen.
अच्छा, कुछ हजार का ही। आपका पूरा नाम क्या है?
मेरा नाम काजल कुमारी है।
हाँ काजल, ये एक बार फिर टल गया है आपकी सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में।
सबसे पहले तो हम चाहते थे कि जो भी डिसीजन आना है, चाहे फेवर में आए या ना आए, आज ही कंप्लीट हो, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा जा रहा है। अब आज टल गया, सोच रहे थे कल की होगी, मंडे की होगी, पर अब थर्सडे की हो गई। कम से कम मंडे की देते तो थोड़ा कम टाइम रहता।
काजल, जिस दिन एग्जाम हुआ था उसी दिन रिजल्ट आ गया था? रिजल्ट तो
सर जिस दिन एग्जाम हुआ उसी दिन पता चल गया था कि पेपर लीक है। उस दिन हमें ये पता था कि लीक हो गया है पेपर।
सिर्फ ये पता चला था रिजल्ट नहीं। जिस दिन सुनवाई होती है उस दिन रिजल्ट उस दिन कैसे आएगा? हाँ, नाम बताओ।
हाँ जी, अनवी गुप्ता सर।
अनवी, आपका रैंक क्या रहा था?
अ, सर मेरे मार्क्स 657 है और मेरी रैंक 23,643 है, रिवाइज्ड जो है रैंक।
आज बड़ी उम्मीद से सारे लोग आए थे यहाँ पे।
हाँ जी सर, पूरी उम्मीद से यहाँ आए थे कि अगर आज अगर फैसला भी नहीं आता तो कम से कम हमें एक डायरेक्शन मिल जाएगी कि आ, केस कहाँ जा रहा है, उसकी क्या डायरेक्शन है और क्या-क्या नतीजे पे ये लोग पहुँचे हैं और क्या-क्या वो आ, काम कर रहे हैं उस पर। तो हमें आज सब कुछ पता चलता, बट अनलकली हम मतलब ये केस भी मतलब इसको पोस्टपोन कर दिया है एटीन एटीन जुलाई को।
आपका नाम बाबू?
हर्ष दुबे।
आज ये बताओ कि आ, ये कितने निराश महसूस कर रहे हैं आप लोग, क्या निराशा हो रही है?
बहुत ज़्यादा हद पार, क्योंकि इतनी धूप में पूरा दिन रात दौड़ दौड़ के हमें लगता था कुछ ना कुछ तो रिजल्ट आएगा। छः तारीख से नॉन स्टॉप दौड़ भाग कर रहे हैं, लेकिन कोई रिजल्ट मिल नहीं रहा। अब एनटीए वाले तो बड़े बड़े लोग हैं, तो वो तो अपने केस को बहुत पावरफुली फाइल कर रहे हैं, तो वो तो सारे प्रूफ ले आते हैं कि पेपर लीक नहीं हुआ है, ये नहीं हुआ है, वो नहीं हुआ। लेकिन जो बच्चे हैं उनका तो कोई केस पावरफुली लड़ ही नहीं रहा है ना, तो वो बच्चे कैसे अपने प्रूफ को ढूंढ के लाएंगे? वो अगर जिसको बचना है, एनटीए को बचना है, क्योंकि उनके तो बहुत सारे ऑफिसर सस्पेंड हो जाएंगे अगर पेपर लीक प्रूफ हो जाएगा, तो वो तो बचने के लिए सारे हथकंडे अपना लेंगे, लेकिन बच्चे को कोई तो हथकंडे आते नहीं है। वो तो सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल करना जानता नहीं है, तो उनके लिए कौन लड़ रहा है? उनके लिए किसी को तो लड़ना चाहिए। मैं तो सुप्रीम कोर्ट से ही कहूंगा कि वही मेरे लिए लड़ाई करे, वही खुद ही मेरे लिए लॉयर करे और खुद ही प्रूफ ढूंढ के लाए, क्योंकि हम कहाँ प्रूफ ढूंढने जाएंगे? एनटीए तो सारे प्रूफ खुद ही ढूंढ ढूंढ के ले आ रहा है। और डेली हम लोग दिन रात दौड़ दौड़ के धूप में बिल्कुल थक चुके हैं, फीवर आ रहा है मुझे। और डेली दौड़ रहा हूँ।
एनटीए के हलफनामे से उम्मीद लग रही है कि कुछ न्याय होगा?
एनटीए ने तो हलफनामे में कह दिया कि पेपर लीक नहीं हुआ है, और अगर पुराना डेटा एनालिसिस करेंगे जो मद्रास आईआईटी वालों ने कहा है कि तो कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। अंतर कैसे नहीं है? अगर आप देखेंगे तो 620 से 720 के बीच में अगर आप स्टूडेंट्स देखेंगे तो 2023 में 0.6% स्टूडेंट्स थे और 2024 में 3.1% बच्चे बढ़ हो गए हैं, मतलब 5% बच्चे, 5 गुने बच्चे बढ़ जा रहे हैं। और अगर 620 से 520 के बीच में देखो तो 3.4 था कुछ, और अब 3.2 हो गया, थोड़ा सा कम और हो गया। भाई अगर बच्चों के लिए सिलेबस रिड्यूस हुआ है तो ऊपर वालों के लिए हुआ है सिर्फ, क्या नीचे वाले बच्चों के लिए सिलेबस रिड्यूस नहीं हुआ है? तो ये चीज़ें देखनी चाहिए। और एनटीए को मतलब अ, सुप्रीम कोर्ट को खुद ही मेरा केस लड़ना चाहिए, क्योंकि बच्चे कोई नहीं लड़ पा रहे हैं अपना केस, कोई बच्चा अपना केस सही से नहीं लड़ पा रहा है, क्योंकि एनटीए तो अपने केस को पावरफुली लड़ रहा है।
एक और एस्पिरेंट हमारे पास है, नाम क्या है आपका पूरा?
सर आदित्य सुधांशु।
आ, हाँ?
आदित्य सुधांशु।
आदित्य, तो आपका रैंक क्या रहा था और आपने भी दोबारा एग्जाम दिया फिर?
सर इस बार सेकंड अटेम्प्ट था।
हम्म,
मेरे मार्क्स सिक्स फिफ्टी सिक्स आए, पर रैंक इस बार जो इन्फ्लेशन हुआ है उसके कारण twenty four thousand five hundred बन रही है।
हम्म।
एक्सपेक्टेड तो नहीं था सर, लास्ट ईयर के हिसाब से लगभग five thousand five times increase है। सोच रहा था दिल्ली मिलेगा या टॉप कॉलेज मिलेंगे, जिस हिसाब से इस बार हुआ है। इस बार तो मतलब लास्ट ईयर ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पे एम बी बी एस मिलना बंद हो गया था, इस बार तो क्या ही होगा।
कोर्ट में आज फिर मामला एक हफ्ते के लिए टल गया।
वही है सर, कुछ समझ में नहीं आ रहा। बच्चे आगे पढ़े, रीनीट की तैयारी करें, नहीं है तो आ, आगे आदमी शांति से होके, नहीं है तो ठीक है कोई बात नहीं, आदमी आगे सोचेगा। कुछ समझ में नहीं आ रहा है, सब कुछ एकदम कॉलेज का कुछ समझ में नहीं आ रहा है सर अभी।
वो कहते हैं कि किस्मत पे उस मुसाफिर बेकस की रोइए जो बैठ जाए हार के मंजिल के सामने। इन बच्चों के लिए मुश्किल ये है कि मंजिल सामने दिखाई पड़ती है, लेकिन जब वहाँ तक पहुँचते हैं तो लगता है कि मंजिल और दूर है, ये तो अभी पड़ाव पर ही पहुँचे हैं। यहाँ तो पड़ाव पर पाँव रखने की जगह भी नहीं मिली। इनको लगा कि अब अगले हफ्ते तक इंतज़ार है, यानी अब इसमें न्याय के लिए इंतज़ार, इंतज़ार, इंतज़ार। कैमरामैन कृपाल सिंह के साथ संजय शर्मा, दिल्ली, आज तक।